बस साथ रख जोशुद है शोट अप्लस सिल्वर पाफ मसाला सब की जुबापर मैं यहाँ पर चल मंत्री आतिशी जी से मिलने आया था और उनका स्वास की जानकारी लेने के लिए मैं आया था वो बहादर तो हैं लेकिन वो अपने लोग के लिए लड़ना भी जानती है जल मंत्री के साथ साथ वो दिल्ली को कैसे और दिल्ली के लोग के समस्याओं का कैसे समधान करें उसके लगातार वो लड़ती रही है मुझे याद आ रहा है जिस समय बीजेपी की सरकार बनी थी और उनके प्रधान सांसर जी ने ये कहा था कि मैं मुख्यमंत्री रहा हूँ और मुख्यमंत्री की मैं तकलीव और परिशानियों को जानता हूँ लेकिन जब से बीजेपी की सरकार बनी है दिल्ली में मुख्यमंत्रीयों की तकलीव बड़ी है परिशानिया बड़ी है जो दिल्ली सरकार से सयोग और मदद मिलनी चीए उन मदद को भी सरकार ने नहीं पूरा किया और वहीं भेदवाब और अन्याई लगाता दिल्ली की सरकार ने किया है और दिल्ली की सरकार ने तो खासकर अब दिल्ली की सरकार में कन्फ्यूज नहीं हो केंद सरकार केंद सरकार ने सबसे ज़्यादा भेदवा वगर किसी के साथ गया है तो वो दिल्ली सरकार के साथ और खासकर अर्विन केजिवाल जी के साथ सरकार बन गई उनकी वो जनता के लिए काम करना चाहते है जनता क्या स्वास कैसे बेतर हो उनको सभी सिख्षा कैसे मिले और सुबिधाय कैसे मिल पाएं वहीं केंज सरकार लगातार रोडाट का रही है उनको तकली परिशानी पहुचा रही है और जब उन्हें हर जगे से रहात मिलना का काम शुरू हो गया जब वो बहार आ जाते ये केंज सरकार की जानकारी में होगा कि वो बहार निकल आएंगे वो निकल न पाएं जनता के बीच में न पहुच पाएं सरकार ठीक से न चला पाएं इसलिए फिर उन पे न जाने कौन सा मुगदमा लगा करके फिर उनको फसा दिया की ये के लोग कोई पहली वार नहीं फसा रहे लोगों को ये लगातार फसाते हैं लोगों को और उनको फसाते हैं जिनसे इन्हें खत्रा है सीवी आई का इस्तिमाल होना दिल्ली की सहस्थाओं का इस्तिमाल होना और उसी का परणामी ये था कि BJP की सरकारे खिला मतान हुआ, वो तो बच गए, नहीं तो दिल्ली की सरकार जो थी केन सरकार, वो कभी सफाया हो गया हो था।